नमस्कार दोस्तों, कैसे हो भाई? तो वापस आते हैं अपन प्रीवियस पेपर NEET के सॉल्यूशन फिजिक्स के ऊपर। 2013 से लेकर 2019 तक के जो पेपर हैं NEET के, उनके फिजिक्स के आप जानते हो चल रहे हैं सॉल्यूशन। 5 अप्रैल को हमने शुरू किया था, हमारा फर्स्ट वीडियो था। 14 अप्रैल तक हम लोग 9 वीडियो अपलोड कर चुके थे। ये 15 और 16 दो दिन हम लोग वीडियो नहीं बना पाए, क्योंकि आप जानते हो 16 तारीख से आपके अपने CLC ने लाइव क्लासेस स्टार्ट की, तो पूरा सिस्टम वहाँ लगा हुआ था। ओके डियर, तो पहले ये बता दूं मैं कि कल 16 अप्रैल से आपके अपने CLC 11 12 फाउंडेशन और टारगेट कोर्सेज की लाइव क्लासेस स्टार्ट कर चुकी है। यदि आपको उनको ज्वाइन करना है तो CLC live dot in पे जाएं और आप उसको फॉलो करते हुए दोस्तों ज्वाइन करें। ओके डियर, तो आज 17 अप्रैल है, आज हम लोग हमारा 10वां वीडियो लेक्चर तैयार करने जा रहे हैं, 10वां वीडियो लेक्चर शूट करने के लिए जा रहे हैं। और आज हमारा टॉपिक दोस्तों स्टार्ट होगा Magnetic Effect Of Current, धारा का चुंबकीय प्रभाव, मैग्नेटिज्म, ईएमआई, एसी, ये वाला पार्ट रहेगा। इलेक्ट्रोस्टेट हो गया, सर्किट हो गया, सर्किट से आगे जो है इफेक्ट ऑफ करंट, मैग्नेट का इफेक्ट ऑफ करंट, मैग्नेटिज्म और आपका ईएमआई, एसी, इस पे हम डिस्कस करेंगे। ओके डियर, स्टार्ट करें तो पहला, ओके डियर, क्वेश्चन नंबर 228, 228 एक क्वेश्चन है, लो इसके ऊपर मैं एक पूरी थ्योरी आपसे बात कर लेता हूं। ये है heating, heating effect of current, यानी गीजर में पानी गर्म कैसे होता है। अपनी बात सुन ले यार, गीजर में पानी गर्म कैसे होता है। ओके डियर, तो मैं चाहता हूं सुनील सर पेज खाली करें आप एक बार, तो मैं आपको बताता हूं। लोग किसी भी, आप सोचो दोस्तों, ये कोई वायर है, इस वायर में यदि I current flow हो रही है, we supply है, आर रेजिस्टेंस है और टी समय तक मान ले तेरा हीटर ऑन है, तो इसमें पावर कंजप्शन के फॉर्मूले क्या होंगे? P equal to V I. अब तू जानता V equal to I R, यदि तेरे को V गायब करना है तो ये क्या हो जाएगा? आई स्क्वायर आर। यदि तेरे को दोस्त यहां से I गायब करना है तो ये क्या हो जाएगा? V square R. ये तीनों पावर के फॉर्मूले हैं। अब पावर को अपने को चेंज करना एनर्जी में, तो हीट क्या है? Heat is form of energy, उष्मा ऊर्जा का रूप है। अब मैं जानता हूं दोस्तों P हमेशा क्या होता है, याद करो, जूल अपॉन टाइम। जूल बोल दूं मैं, P क्या होता है? Joule upon time, energy. Joule upon time को अपन क्या कह सकते हैं डियर, या H कहते हैं अपन हीट को, हीट को अपन H कहते हैं। तो P equal to H T. तो दोस्तों H equal to क्या है? PT। H का मतलब है heat equal to power multiply time. अभी इतना तो आप लोग कर लो, फिर भी मैं इसको कर देता हूं आपके लिए, ठीक है डियर। तो H equal to P T. अब यदि मुझे इसको H में कन्वर्ट करना तो लो थोड़ा कलर भी चेंज कर लेते हैं चीज का तेरे लिए स्मार्ट बनाने के लिए। तो V equal to क्या है? H equal to V I T हो जाएगा, या H equal to I square R T हो जाएगा, या दोस्तों P equal to V square R T हो जाएगा। अब तो sorry sorry H, H equal to V square, तो एक ही बात है, P और H के फॉर्म में बड़ा फर्क नहीं है। ओके, यहां तक फॉर्मूले आपको बता दिया मैंने।
आप इसको एक बार पॉज कर देख सकते हो। ओके डियर, अब आगे चलता हूं मैं। मेरा क्वेश्चन क्या है? मेरा क्वेश्चन है कि Q equal to A T minus B T square का कोई चार्ज है जो फ्लो हो रहा है, साफ साफ है Q T के साथ वेरी हो रहा है, टाइम के साथ Q very हो रहा है, और A और B दो पॉजिटिव कांस्टेंट हैं। अब दोस्तों टोटल हीट प्रोड्यूस्ड R के अंदर आपको अगले ने हीट प्रोड्यूस पूछा है, तो बिल्कुल स्पष्ट है यार, मैं जानता हूं कितना DH होगा। तो दोस्तों DH क्या होगा, चलो DH से पहले अपन दूसरी बात कर लें। आप खुद कह रहे हैं कि I equal to क्या है दोस्तों, dQ by D T. I equal to क्या होगा, dQ by D T. इसको आप डिफ्रेंशिएट करें तो ये क्या आएगा, A minus two B T. तो डी एर यहां तेरा I क्या आया, A minus two B T. लेकिन तू जानता जब तूने गीजर ऑन किया था उस समय तेरी करंट जीरो थी, तो करंट को जीरो करने के लिए, इसको जीरो करने के लिए A minus two B T, तो दोस्तों तेरे सामने सामने टी की वैल्यू क्या आ गई, ए बाई टू बी, यानी तेरा खेल स्टार्ट हुआ ए बाई टू बी, जीरो से ए बाई टू बी। ये निकालने का तरीका है, lower limit to upper limit. Zero से लेके तेरा ये जो खेल है वो चल रहा है जीरो से लेके A by two B time तक। क्लियर? तो यहां तक मैं नहीं मानता कि आपको कहीं कोई दिक्कत है। ओके डियर, तो एच क्यू की वैल्यू एक बार अपने यहां छोड़ देते हैं, क्यू से अपने आई निकाल लिया, ये तेरा आई आ गया। अब अपने को एच में चेंज चाहिए, तो डी एच क्या होगा, I square R D T. भाई आप जानते हो ना, लेफ्ट साइड में कोई चेंज होता है तो राइट साइड चेंज होता है। लो भैया इसको आप डिफ्रेंशिएट कर लो, तो ये तो एक है, ये तो आपका एच हो गया, और ये तेरा I square R D T किसके रेस्पेक्ट में, डी टी, जिसकी वैल्यू क्या है, देखो ये जीरो से ए अपॉन टू बी। ध्यान दे क्लास, मैं पूरा सोल्व कर रहा हूं, जीरो से ए अपॉन टू बी। अब मैं थोड़ा सा तेरे लिए पूरा कर दूं, बस डायरेक्ट बोल सकता था, मैं करूंगा आपके लिए। आजा dear, H equal to I square R D T, R तो कांस्टेंट है, बाहर निकाल ले, कहां से कहां, जीरो से A by two B. I क्या है, आई अभी निकाला आपने, क्या था, ए माइनस टू बी है ना, A minus two B T. Okay दोस्त, कहां तक रहे, डी टी तक। अगर दिक्कत है क्या यार, ये देखना यहाँ मैं तो दोबारा कर दूं, D Q by D T क्या है, A minus two B T. Okay, ये कौन है, करंट का स्क्वायर, इसका स्क्वायर कर दे। क्लियर? अब तेरा dt हो गया, अब तेरे को इसका इंटीग्रेशन करना है। अब इंटीग्रेशन तुझे नहीं आता तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है, एक मिनट रुक, पंद्रह मिनट रुक के इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन करना सीख ले। तू उनको नहीं करना सीखेगा तो भाई चाहे कितने ही क्वेश्चन निकाले कोई मतलब टाइम वेस्ट कर देना। ओके, एच इक्वल टू कहां से कहां रहे, जीरो से A by two B, इसका स्क्वायर कर लो, A square plus four B square T square minus four A B T, किसके रेस्पेक्ट में भाई, डी टी के रेस्पेक्ट में, कोई दिक्कत ही नहीं है। लो जी आपके लिए फिर से पूरी बात कर दें, आप सब जानते हो डियर x की पावर n का क्या होता है इंटीग्रेशन है, एक्स एन प्लस वन बटे एन प्लस वन। अब ये नहीं आता तो मैं अभी क्या कर सकता हूँ। ओके डियर, अब आ जा, अब तू जानता है ये इसके इंटीग्रेशन करेंगे फिर क्या होगा, upper limit minus lower limit. आ जा तो मैं ए ये सोल्व करूं, ये ए स्क्वायर है ना, तो ए स्क्वायर किसके सापेक्ष है, टी के सापेक्ष। ये देखते रहा फोर बी स्क्वायर, ये टी स्क्वायर है ना, तो ये क्या होगा रे टी क्यूब बाई थ्री, ये माइनस फोर ए बी की पावर वन है, तो ये क्या हो गया दोस्त टी स्क्वायर बाई टू। ये ले कहां से कहां, जीरो से ए बाई टू, इसमें भी टी, इसमें भी टी, इसमें भी टी, तो अपर माइनस लोअर, तो लोअर तो सारी क्या हो गई, जीरो हो गई। बस थोड़ा सा जोर आएगा, देख ऐसे तो यार डॉक्टर बनना तो भी आसान थोड़ा है, डॉक्टर बनेगा भाई। इस समय तो वैसे डॉक्टर्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, डॉक्टर्स को इस समय रियल में लोग देवदूत कह रहे हैं, फरिश्ते कह रहे हैं भैया। तो आप भगवान का एक रूप में है। कल रामायण देखी होगी आपने, लक्ष्मण जी मूर्छित हुए, राम को भी जरूरत किसकी पड़ी, सुसेन वैद्य की पड़ी ना भाई। भगवान राम को भी, भगवान राम की सहायता भी किसने की, सुसेन वैद्य ने की। तो डॉक्टर तो भगवान की सहायता करता है, वो बनने जा रहे हैं आप, मेहनत करो। चलो ए स्क्वायर, ठीक है डियर, ए स्क्वायर, टी क्या है, कलर लाल कर लेते हैं, टी क्या है, A by two B plus four B square by three T cube, T cube का मतलब A cube eight B cube minus four A B by two T square, T square का मतलब A square by four B square. बिठा दूं, ओके। अब आजा, तेरे लिए कर रहा हूं केवल, आजा भैया। तो एच इक्वल टू, देख डियर ये तेरा बचा A cube upon two B plus, देख डियर प्लस में ये है कि ये तेरा इससे दो, ये बी स्क्वायर है, नीचे बी बचेगा, तो ये तेरा क्या बचा रहा है, A cube upon eight B, okay minus, यहां भी कैंसिल आउट कर दे, सॉरी फोर से फोर इसको रोक ले, फोर से फोर टिका दे, बी से एक बी टिका दे, बी वो ए क्यूब, तो क्या बचेगा रे, A cube by two B, बस। तो ये स्क्वायर कैंसिल आउट है, A square by eight B. तो दोस्तों आंसर क्या आ गया, A square by eight B. अभी आर चल रहा है, ध्यान रखना, एक आर था बाहर, हेलो, तो आर से मल्टीप्लाई कर दे upon eight B, R R था ना, अरे बोलो मत, आर बाहर निकाल रखा था, ए क्यूब आर बटे eight B, A cube आर बटे सॉरी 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 सिक्स है, six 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 eight नहीं भाई, सिक्स गलती हो गई ना, सिक्स सिक्स क्यों देखो ये फोर से एट गया, टू थ्री टू सिक्स, ये सिक्स बी। दोस्तों आंसर क्या आ गया आपका फोर्थ। भैया हम पूरा सॉल्यूशन आपके सामने कर रहे हैं, ठीक है ना, ताकि आपको लगे स्टेप कैसे उठाया जा रहा है। ऐसा नहीं कि पूरा सॉल्यूशन एक बार शूट कर दिया फिर आपको समझ आएगा, उसे पता चलता है। जब एक पूरी चीज सामने होती है ना तो आप भी साथ साथ करते जाएं, पॉज कर दो, करते जाओ। ओके thank you दोस्तों। अब मेरे जो क्वेश्चन स्टार्ट होने जा रहे हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं Magnetic Effect Of Current, धारा का चुंबकीय प्रभाव, यानी करंट से मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है। मुझे इसकी बात आपसे करनी है। जैसे ही Magnetic Effect Of Current की बात आएगी, बायो सावर्ट करंट दिमाग में आता है। तो दोस्तों क्वेश्चन करने से पहले थोड़ी सी बात अपन कर लें। बीएसएनएल, मैं इसको बोलता हूँ बीएसएनएल, वैसे बीएसएल होता है वैसे तो, पर अपन अपने बीएसएनएल बोल लेते हैं इसको। ओके, तो आज वो क्या कहता है कि दोस्तों माना कि ये कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये कोई धारावाही चालक है, इसका मैं कोई एक डीएल अल्पांश ले लेता हूं, इससे आर डिस्टेंस पे थीटा एंगल पे पी कोई पॉइंट है जहां पर मुझे इस करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण, इस धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है और उसकी दिशा निकालनी है, direction and magnitude of magnetic field. तो सबसे पहली बात तो उसकी डायरेक्शन क्या है। तो दोस्तों सुनो, कहीं भी किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर में मान लो करंट बह रही है, इस करंट के कारण जो फील्ड पैदा होगा उस फील्ड की डायरेक्शन क्या है। तो आप मेरे साथ हो, ये मेरा लेफ्ट हैंड है, ये मेरा राइट हैंड है, मैं इस हाथ से इस वायर को पकड़ूंगा, पकड़ा, अंगूठा किसको शो कर रहा है, करंट को। तो इस पॉइंट पे उंगलियां कहां जा रही, नीचे की ओर। तो यहां दोस्तों जो भी पॉइंट है वहां इंटेंसिटी की, फील्ड की क्या होगी डायरेक्शन, नीचे की ओर। अब आप इधर देखो, मेरी उंगलियां ऐसे मान लो बोर्ड के अंदर से घूमते हुए बाहर आ गई, तो उंगलियां बाहर आ रही है ना, तो इस तरफ दोस्तों ये क्या हो जाएगी, अपवर्ड, यानी यहां जो बी है वो क्रॉस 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 है और यहां दोस्तों पॉइंट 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 है, यानी यहां चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन तल के लंबवत नीचे की ओर है, ये दोस्तों ऊपर की ओर है। तो आप यहां खुद देखो करंट ऊपर जा रहा है, ये आपके सामने क्या आ गया, क्रॉस। ओके लो जी, तो ये एक पहली बात तो आ गई कि पी पॉइंट पे इस करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा उसकी डायरेक्शन डाउनवर्ड है, लंबवत नीचे की ओर है। क्लियर। अब दोस्तों इसके कारण हमें चाहिए बी, तो मैं थोड़ा सा इसको आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि आगे सारे फॉर्मूले बनते ही यहीं से हैं। देख डियर, अपन कहें कि डीबी, तो डीबी में दोस्तों एक तो इसमें फॉर्मूला काम आएगा mu zero upon four pi, okay, mu zero upon four pi, और एक आप फॉर्मूला काम ले लें अपना I D L cross R cap upon R square, ठीक है डियर। तो ये आपके सामने इधर डीएल लिया है तो डीबी आ गया।
ठीक। तो dear dB equal to mu zero four pi I, ध्यान सुनना रहे, I is current और I dl equal to current element, I धारा है, I dl धारा अल्पांश है, I is a scalar quantity but I dl is a vector quantity. Okay dear, अब अपन चाहें इसको बी बनाएँ कंप्लीट, या आप एक बार डीबी रखें तो दोस्तों क्या बना, म्यू जीरो बटे फोर पाई। अब ये तो जानता है कि इस आई को बाहर ले ले, तो ये आपके सामने डीएल क्रॉस आर क्या हो जाएगा, डीएल, ठीक है, आर कैप की वैल्यू क्या होती है एक, तो दोस्तों ये क्या बन गया, डीएल साइन थीटा अपॉन क्या बन गया, आर स्क्वायर। तो एक फॉर्मूला बन गया dB equal to mu zero I D L sine theta four pi R cap, और यहाँ आप एक ऐसा एक एन कैप लगा दिया करो, एन कैप का मतलब तो लंबवत नीचे की ओर या लंबवत ऊपर की ओर, तो dB equal to mu zero four pi I D L sine theta R square N cap. यहाँ एक रूप और भी बनता है, मैं इसको मिटा रहा हूं आपके लिए। यहां दोस्तों एक अच्छा रूप और बनता है इसका, जो कई बार बच्चे एग्जाम में गलत कर देते हैं, प्लीज साथ देना मेरा। R cap is a unit vector, this is vector upon magnitude of vector. आजा तो दोस्तों यहां इस प्रकार का फॉर्मूला भी बन जाता है। बोले आदमी एग्जाम में गलती मत कराना, इस आई को बाहर ले ले, ये तेरा डीएल है, ये आर कैप जो है इसकी जगह, ये तेरा जो आर कैप है इसकी जगह आर वेक्टर लगाऊंगा। ध्यान दे, यदि जो आर कैप है इसकी वैल्यू पुट करूंगा तो आर अपॉन आर आएगा, और मेरे यार ये तेरा आर क्यूब बन जाएगा। थोड़ा सा ध्यान देना, mu zero four pi I D L cross R, देख ध्यान दे प्लीज प्लीज, कलर चेंज कर, कलर चेंज कर, कलर चेंज कर। ये तो है आर कैप और ये है आर वेक्टर। दोस्तों कई बार चार ऑब्जेक्ट दिए होते हैं, कौन सा सही है कौन सा गलत है, तो आर स्क्वायर तो तब आता है जब ऊपर आर कैप होता है, आर क्यूब का बन जाएगा जब ये आर वेक्टर होगा। ठीक है डियर, तो ये आपका इसका एक सिस्टमेटिक फॉर्मूला बना। और लास्ट में आप इसको जब टोटल बी के रूप में चेंज करते हैं तो फॉर्मूला होता है दोस्तों mu zero I D L sine theta upon four pi R square. अभी वेक्टर वाक्टर का चक्कर छोड़े, सीधा ठोके, B equal to mu zero I D L sine theta upon four pi R square. I current है, डी एल इसकी लंबाई है, थीटा दोस्तों इस लाइन और वायर के बीच का एंगल है, आर उस पॉइंट की डिस्टेंस है। ये बायो सावर्ट का एक नियम हो गया, इसको लो आपको मैं यूज करना सिखाता हूं। ओके, आगे बढ़ते हैं। हाँ डियर, तो बीएसएनएल को थोड़ा सा आगे लेके एक लूप की बात कर ले, ज्यादा बात तो नहीं कर पाऊंगा, थोड़ी सी बात कर लेता हूं दोस्तों। माना कि कोई एक एल लेंथ का वायर है, ठीक है डियर, और इस एल लेंथ वायर से मैं एक लूप बना लूं, तो नो डाउट पहली बात तो लूप की रेडियस क्या होगी, तो आप जानते हो L equal to two pi R और आर इक्वल टू क्या होगा, एल अपॉन टू पाई। लो बात कर लो पूरी।
अब इसको डेरिवेशन करेंगे, सोल्व करेंगे ना तो दोस्तों इसके सेंटर पे जो बी की वैल्यू आएगी वो आएगी mu zero I upon two R. और यदि इसमें लूप एन है, लूप एन हो तो mu zero N I by two R. अब डायरेक्शन क्या होगी, तो अपना तो पैट फंडा भैया, इस वायर को पकड़ो आप, ये रहा राइट हैंड रूल है, अंगूठा धारा की दिशा में, उंगली नीचे की ओर क्रॉस, सीधी सी बात है भैया, हो गया B equal to mu zero N I by two R. तो ये कॉमन फॉर्मूला हो गया। ऐसे लेंथ इनफाइनाइट हो तो क्या हो, फाइनाइट तो क्या हो, हेमी सर्किल हो तो क्या हो, वो सब चीजें अपने आप इसको अप्लाई करके किससे, B equal to mu zero I D L sine theta upon four pi R square. आगे प्रॉब्लम आएंगी तो मैं आपको डिस्कस करवा दूंगा। Okay, thank you. हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 229 का जो क्वेश्चन है इसको सोल्व करने से पहले मैं थोड़ी सी आपसे थ्योरी की बात करूंगा। ओके, आओ बात करते हैं। तो डियर, आप जानते हो माना कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड है ओनली, केवल इलेक्ट्रिक फील्ड है, उसमें कोई क्यू चार्ज है, वो स्टेशन कंडीशन में होता है ना, तो उस पर लगने वाला बल आप जानते हो दोस्तों एफ इक्वल टू क्या होता है, क्यू ई। अब यदि कहीं फील्ड मैग्नेटिक है, वहां कोई क्यू चार्ज है, बट यदि वो रेस्ट कंडीशन में है तो आप जानते हो कोई फोर्स नहीं लगता वहां। इसको मैं दोस्तों एफ ई कहता हूं, और उस एफ बी का जो मान है वो होता है दोस्तों क्यू वी क्रॉस बी, यानी इसको अपन ऐसे कहते हैं, बी सॉरी बी नहीं कहेंगे, एफ एम कहेंगे, बी से तो फील्ड हो जाता ना, एफ एम मैग्नेटिक फील्ड, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, तो एफ एम इक्वल टू होगा Q V B sine theta. ध्यान दे, इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स होता है Q V Q E, magnetic field का फोर्स होता है क्यू वी क्रॉस बी, ठीक है डियर। और ये तेरा वी क्रॉस बी, मैं तेरे सामने खड़ा हूं, ये मेरा लेफ्ट हैंड है, लेफ्ट हैंड में देखो तीन उंगलियां हैं ऐसे, ये अब मेरा लेफ्ट आपका राइट, ध्यान रखना, ये है फिक्सर है इसमें, ये जो जिसको अपन इंडेक्स फिंगर कहते हैं, ये हमेशा किसको बताती है, बी को, ठीक है डियर। और आपका जो थंब है ये बताता है फोर्स को, ये मिडिल फिंगर है ये वेलोसिटी को बता देती है या दोस्तों करंट को बता देती है, बात एक ही है, क्योंकि वेलोसिटी का हो चाहे करंट का हो, क्योंकि जिधर चार्ज मूव करता है पॉजिटिव वो करंट की दिशा है। फिर सुन लो, ये ये बताता हमेशा, चाहे लेफ्ट हैंड हो चाहे राइट हैंड हो, ये बताएगा फील्ड की डायरेक्शन को, ये बताएगा फोर्स की डायरेक्शन को, और ये बताता है वेलोसिटी, किसकी वेलोसिटी, चार्ज की या दोस्तों करंट को, ठीक है डियर। अब F equal to Q V B sine theta, ये इलेक्ट्रिक फील्ड में लगने वाला फोर्स है, ये मैग्नेटिक फील्ड में लगने वाला फोर्स है Q V B sine theta. ये थीटा दोस्तों 90 हो जाए, एक बहुत प्यारे क्वेश्चन पे आ रहा हूं मैं यहाँ, ये मेरा प्रिय क्वेश्चन है भाई। वो कहता कोई ये क्यू पार्टिकल वी वेलोसिटी से बी फील्ड मैग्नेटिक में थीटा एंगल पे इंटर करता है तो उस पर लगने वाला फोर्स होगा Q V B sine theta. इस टॉपिक का श्रेष्ठ मैटर है, मान के चलना 2020 क्वेश्चन आएगा आएगा। दोस्तों इसको मैं ऐसे कहता हूं कई बार कि माना कि यहाँ कोई क्रॉस फील्ड है, ये नीचे की ओर है और ये कोई क्यू चार्ज का पार्टिकल इसमें वी वेलोसिटी से इंटर कर रहा है वर्ट परपेंडिकुलर, तो दोस्तों ये पार्टिकल सर्कुलर पाथ में घूमेगा। कांट मान ले इसको। यदि कोई भी Q part Q charge Q particle Q charge particle किसी मैग्नेटिक फील्ड में लंबवत परपेंडिकुलर इंटर करता है तो वो हमेशा सर्कुलर पाथ में घूमेगा। इसने इंटर कैसे किया? परपेंडिकुलर। थीटा क्या हो गया? 90, साइन 90 क्या हो गया? 1। तो एक फोर्स होगा क्यू वी बी जो इसको कौन से पथ पे घुमाएगा? सर्कुलर पथ पे। सर्कुलर पथ की बात आते ही अपने कान खड़े हो गए, M V square by R. देखिए वी से we cancel out है दोस्तों, R equal to M V by Q B, यानी ये पार्टिकल इस सर्कुलर पाथ पे मूव करेगा। अब यहां कई चीज बनती हैं दोस्तों, तेरे लिए कलर चेंज करके बात कर लूं मैं। R equal to M V by Q B, मैं जानता हूं P equal to M V होता है तो R बराबर P by Q B होता है। मैं जानता हूं P बराबर root two M E, this is kinetic energy, this is kinetic energy. तो दोस्तों R की एक वैल्यू ये भी आ जाती है root two M E upon Q B. दोस्तों एक फॉर्मूला ये, एक फॉर्मूला ये, एक फॉर्मूला ये, इस टॉपिक में मेरी निगाहों में श्रेष्ठ फॉर्मूले हैं। यदि कोई Q charge particle B field में we velocity enter करता है परपेंडिकुलर, तो आर आपकी रेडियस है सर्कुलर पाथ की, तो दोस्तों ये कौन सा पथ होगा? सर्कुलर पथ होगा। तो F equal to Q V B M V square by R, R equal to M U by Q B. कई बार वो कहता है कि साहब दो पार्टिकल हैं, एक अल्फा है एक प्रोटॉन है, वो इक्वल मोमेंटम से प्रवेश कर रहे हैं, तो आपको बी निकालना होगा। वो कहता है इक्वल एनर्जी ऑफ काइनेटिक से इंटर कर रहे हैं, तो आपको ई निकालना होगा। इक्वल we देता है, कई बार इक्वल पी देता है, कई बार इक्वल ई देता है। बार बार कह रहा हूं भाई, यहां जो दोस्तों ई है ये इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, ये ई काइनेटिक एनर्जी है भैया। ये आपके तीन फॉर्मूले हो गए, ठीक है डियर। अब मैं इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करूं, देखो बहुत बड़ा पॉइंट है मेरा, ये मेरा प्रिय पॉइंट लगता है मेरा कोई। अब दोस्तों आप कहते हो कि आर इक्वल टू क्या है, M V by Q B. अब आप कहो कि एक पूरा साइकिल करता है तो डिस्टेंस क्या तय करता है, टू पाई are. किस वेलोसिटी से? We velocity से। कितने टाइम में? टी टाइम में। तो चल थोड़ा सा टी इक्वल टू क्या होगा, two pi R by V. बोल हाँ या ना। अब तेरा two pi R by V, R क्या है, M V by Q B, ये तेरा क्या है, वी, they cancel out. देख दोस्त T equal to two pi M upon Q B, ध्यान दे क्लास, मेरी क्लास का श्रेष्ठ लाइन बोल रहा हूं रे, एक क्यू पार्टिकल धीरे प्रवेश कर रहा है, कोई तेज प्रवेश कर रहा है, उससे दोस्तों टाइम पीरियड पे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि टाइम पीरियड में वी कहीं नहीं आ रहा है। It's best of my class. यदि आप अधिक वेलोसिटी से प्रवेश कर रहे हो तो आपका आर अधिक हो जाएगा, आप बड़ा चक्कर काट के आ जाओगे। आप कम वेग से प्रवेश कर रहे हो तो आपका आर छोटा हो जाएगा, आप छोटे चक्कर से चक्कर काट के आ जाओगे, आपको वापस उसी समय में आना पड़ेगा। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि टी डिपेंड नहीं करता वेलोसिटी पे, टी नहीं करता है तो फ्रीक्वेंसी भी नहीं करती। एक ही बात है, टी बोलो तो फ्रीक्वेंसी बोलो उल्टा होता है, तो टी, टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी, ये उस पार्टिकल की वेलोसिटी डिपेंड नहीं करते हैं। ये दोस्तों मेरा सबसे प्रिय प्रश्न लगता है मेरे को। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 229 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा इसमें खेल है डायरेक्शन का, मन से बैठ जाओ भाई, शुरू करूं, तैयार हो, आ जाओ। तो क्या कहता है कि किसी एक कमरे में प्रोटॉन को रेस्ट कंडीशन से मुक्त किया। पहली बात तो इसमें डायरेक्शन का खेल आएगा, तो मैं आपके डायरेक्शन बना दूंगा। ये फिक्स होता रहे, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ये फिक्स है, ये तेरे मेरा कोई पसंद नहीं है भाई। प्रोटॉन को रेस्ट कंडीशन से मुक्त किया तो ये ए नोट इनिशियल एक्सेलरेशन से पश्चिम दिशा में, वेस्ट दिशा में जा रहा है। ये पार्टिकल दोस्तों इधर जा रहा है। दोस्तों पार्टिकल रेस्ट कंडीशन में है, सुनो रहे, F equal to Q V B sine theta. यदि V zero है तो चुंबकीय मैग्नेटिक फोर्स तो क्या हो गया, जीरो। केवल कौन सा फोर्स लग रहा है, इलेक्ट्रिक फोर्स। वो क्या होता है, F equal to Q E. Q कौन है, E। तो यहाँ इलेक्ट्रिक फोर्स दोस्त, दोस्तों इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है F equal to E E, ये इसको क्या फोर्स प्रदान करेगा, एम ए नोट। तो तेरे सामने E equal to M A naught upon E, ये तो इसका हो गया मैग्नीट्यूड। अब इसकी डायरेक्शन तो तू जानता है यार, पॉजिटिव चार्ज हमेशा, पॉजिटिव चार्ज पे लगने वाला फोर्स हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में होता है। कैसे, सुन ले भाई, ले इधर बना दूं, ये दोस्त तेरा प्लस होता है, तू जानता ये तेरा माइनस होता है, तो क्या होता है डायरेक्शन फील्ड की हमेशा प्लस से माइनस। तो अब तू यहां कोई प्लस रखे तो बता किधर जाए, तो कॉमन सेंस की बात है, प्लस को प्लस धक्का मारेगा, माइनस खींचेगा तो इधर पहुंच जाएगा। तो याद कर ले, पॉजिटिव चार्ज हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन फोर्स लगता है और नेगेटिव चार्ज पे उसका अपोजिट लगता है। तो दोस्तों जिधर फील्ड है, जिधर वो मूव कर रहा है उधर फील्ड है। अगला कह रहा है किधर मूव कर रहा है, पश्चिम में। तो ओके डियर, ये आपका आंसर। तो या तो ये होगा या ये होगा, ये दो तो ऑलरेडी आपके कैंसिल आउट हो गए। अब आप आगे चलो, तो मैं इसको यहां तक मिटा दूं आपके लिए, ए मिटा दिया, ये ले। अब अगला प्रश्न क्या है, अगला हिस्सा इसका, उसके पहले वापस हम हमारा नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बनाते हैं। प्लीज मैं पूरी बात कर रहा हूं आपके लिए, क्योंकि यहां सारा खेल डायरेक्शन का है। अब दोस्तों कहता है कि यदि इसे we note वेग, अगली कंडीशन में we note velocity से उत्तर दिशा की ओर फेंका, ए बीड़ू इधर फेंक दिया we note से, इसका प्रारंभिक एक्सेलरेशन थ्री ए नोट से पश्चिम दिशा की ओर, यानी इसका जो एक्सेलरेशन है, एक ही बात है, फोर्स कहो चाहे एक्सेलरेशन, फोर्स की डायरेक्शन किधर आ गई भाई? इस तरफ आ गई। बस अब तू खुद सोच, पहले तो इसकी ये बता कि डायरेक्शन क्या है फील्ड की, यहां कौन काम कर रहा है? इलेक्ट्रिक फील्ड भी काम कर रहा है और मैग्नेट की भी काम कर रहा है। अब किधर काम कर रहा है तू ये खुद देख, तेरा मैग्नेटिक फील्ड। तो देख भाई ये रहा, ये मेरा लेफ्ट हैंड रूल रहेगा हमेशा, ठीक है। ये किसको बताता है? फील्ड को। ये किसको बताता है? फोर्स को। ये बताएगा करंट या वी को। ओके, तो सबसे पहले ये किसको बता रहा है? वी को। ए वी किधर है? ऊपर की ओर। फोर्स किधर है? वेस्ट में। फील्ड किधर है? नीचे की ओर। क्लियर होगी तेरी बात? फील्ड किधर हो गया? नीचे की ओर। फोर्स किधर हो गया तेरा? इधर, जिसको क्या कहेंगे अपन, वेस्ट की ओर। ओके, फील्ड किधर है? नीचे की ओर। ये ले भैया, किधर आ गया? नीचे की ओर। कहने की बात ही नहीं है। अब दूसरी बात, हुआ कितना? तो यार इसमें क्या दिक्कत है, इस पे फोर्स लगेगा Q V B equal to क्या है, equal to M two A naught. अब तू कहेगा टू ए नोट कहां से आया? अरे भाई थ्री ए नोट है ना, तो ए नोट तो पहले से है, किसके कारण? ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड। कितना बचा? टू ए नोट, इसलिए टू ए नोट काम लिया मैंने। अब ओके डियर, तो ये तेरे सामने वैल्यू होगी। अब तेरे को क्या निकालना है? इसका फील्ड निकालना है। तो ये तेरे सामने सामने two M A naught upon इसके, इसके एक ही बात, ए ई वी नोट। तो ये तेरा आंसर आ गया फोर्थ। क्लियर? अच्छा क्वेश्चन था यार एक, इसको ढंग से पढ़ना। इसमें फिर सुन लो, मैं आपके सामने खड़ा हूं, ये लेफ्ट हैंड है मेरा, ये फील्ड की डायरेक्शन, ये फोर्स, और ये जो मिड, मिडल है ये बताती है करंट, करंट बोल दो चाहे वेलोसिटी बोल दो, एक ही बात है दोस्तों। वेग की दिशा बोल दो चाहे आवेशित कण की दिशा बोल दो। हाँ, नेगेटिव हुआ तो उसका उल्टा करना, क्योंकि नेगेटिव चार्ज हमेशा करंट के उल्टा फ्लो होता है, ये हम जानते हैं दोस्तों। ओके, थैंक यू. हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर 230, 230 क्वेश्चन आप पढ़ लो पूरा एक बार, पढ़ लिया। पहली बात तो इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद एक सिंपल फॉर्मूला याद रख लो आप। वो क्या है कि यदि कोई एक current carrying conductor, straight current carrying conductor जिसकी लंबाई क्या है, इनफाइनाइट है, तो इसके कारण आर डिस्टेंस पे जो बी की वैल्यू है वो आएगी mu zero I upon two pi R. इसको गांठ मान ले पहले तो। कोई एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसकी लेंथ इनफाइनाइट है, तो उसके कारण किसी आर डिस्टेंस पे बी की वैल्यू होगी mu zero I upon two pi R. Clear हो गया? ये मेरे काम आएगा, इसको मैं मिटा देता हूं। अब मेरा प्रश्न क्या सुनो, वो कहता एक वायर तो ये है और एक वायर ये है, एक बात ध्यान सुनना, ये दो फिगर है, एक तो ये वायर पड़े हैं और एक ये वायर पड़े हैं। इस वायर का मतलब तो ये दोनों वायर कनेक्ट हैं, इसका मतलब एक तार पे दूसरा तार पड़ा है। ओके डियर, ये तेरा ए ओ बी सी ओ डी, ये तेरी करंट I one है और ये तेरी करंट आई टू है। अब वो कहता है डियर ध्यान दे क्लास, ये तू मान की अक्ष अक्ष है, ये तू मान वाई अक्ष है। वो कहता है इसके परपेंडिकुलर, देख ये रहा, साफ कहता है पर direction perpendicular to the plane, इस एक्स वाई के परपेंडिकुलर कहां खड़ा है, जेड पे खड़ा है। ये पॉइंट यहां है, इस पॉइंट पे तेरे को क्या निकालनी है, magnetic field at the point P निकालना। इस जगह तेरे को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी, तीव्रता बोल दो क्षेत्र बोल दो एक बात है। अब देख इस वायर के कारण, तो सुन ये कोई वायर है, इस वायर के कारण यहां क्या होगा, तो यहां क्या होगा वो तो बता दिया आपको, तेरे म्यू जीरो आई बटे टू पाई आर है, बट डायरेक्शन क्या होगी, तो ध्यान दे ये एक वायर है, ठीक है ना, ये एक वायर है, मेरा साथ दे, और पॉइंट वायर के ऊपर है, ये वायर पड़ा तेरा, ये वाला जो पड़ा वाला देख, ये पड़े वाला है ना, तो ये तेरी कौन है, अंगूठा किसको बता रहा है, करंट को। तो इस पॉइंट पे जो वायर के ऊपर है, तो ध्यान दे यहां किस, किधर गया तू, उस तरफ, यानी तू गया पूर्व की ओर, वेस्ट की ओर। अब एक वायर तेरा कैसे पड़ा है, इस तरह से पड़ा है, ठीक है, एक वायर ऐसे पड़ा है, इसके भी यहां चाहिए तेरे को, तो करंट किधर है तेरी, इस तरफ। अब यहां तेरी उंगलियां कहां जा रही हैं, नॉर्थ की तरफ। तो कहने का मतलब है एक डायरेक्शन इस तरफ होगी, एक इस तरफ होगी, है तो एक प्लेन में ना, तो ये दोनों क्या है, परपेंडिकुलर, एक B1 है एक B2 है, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो क्या होगा resultant, B1 square plus B2 square under the root. Okay बस, तो तेरा B1 क्या आ रहा है, mu zero I one upon two pi D, और तेरा B2 क्या होगा, B2 तेरा है म्यू जीरो आई टू और दोस्तों टू पाई डी, डी तो वही है बस। अब अपन इसको, मैं इसको मिटा दूं यहां से आपके लिए। अब डियर यदि हमें इसका रिजल्टेंट निकालना हो तो आप जानते हो दो वेक्टर जब एक दूसरे से 90 डिग्री पे होते हैं तो रिजल्ट क्या होता है, B one square plus B two square. अब दोस्तों अपन इनको सीधा सीधा करें तो स्क्वायर करेंगे ना, तो mu zero two pi D तो स्क्वायर करेंगे, रूट करें वापस भी आ जाएगा, ये तो कोष्टक से बाहर आ जाएगा mu zero two pi D, और अंदर दोस्तों बच जाएगा I one square plus I two square. ऐसा कोई ऑब्जेक्ट इसमें नहीं है, उसका हम कुछ नहीं कर सकते, इसका आंसर यही रहेगा भाई, B equal to mu zero upon two pi D I one square plus I two root, कहीं प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है, ये इसका आंसर हो गया दोस्तों। ओके thank you. हाँ डियर, इसको थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन, अच्छी क्वेश्चन है, क्वेश्चन 231, आप पढ़ो क्वेश्चन एक बार, पढ़ लिया पूरा तो मैं करता हूँ आपका। देखो डियर, आप एक बात समझने की कोशिश करना, एक तो कागज आपका ऐसे होता है, आप ये मान के चलो कि आपने अपने इस कागज को ऐसे खड़ा कर दिया है, लो जी, ये कागज ऐसे नहीं है, या आपका प्लेन ऐसे खड़ा है, प्लेन ऐसे खड़ा है तो डियर क्रॉस का मतलब क्या, लंबवत है नीचे की ओर। तो यहाँ एक्चुअल में एक फील्ड नीचे, ऐसे नीचे की ओर नहीं है, ध्यान दे, ये नीचे की ओर नहीं है, ऐसे नीचे की ओर है। यानी फिर से कह रहा हूं, ये तेरा प्लेन है, ये डाउनवर्ड इसका है, बट इसको मैं ऐसे कर दूं तो वो उसका क्या है, डाउनवर्ड है। तो सारा खेल डायरेक्शन का है इसमें। ओके दोस्तों, तो फील्ड किधर है, नीचे की ओर, मोमेंट किधर, अब देखो तो इसको दोस्तों हम राइट हैंड हथेली का रूल लगाते हैं, उंगलियां ऐसे फैला लो इसको, ठीक है ना, ये मेरा राइट, देखो राइट हो गया ना, मैं ये लेफ्ट ये राइट, तो उंगलियां किसको बताती हैं, क्षेत्र को, और ये बताता है इंड्यूस्ड करंट को, ईएमएफ करंट को, और ये धक्का बताता है मोमेंट को, ए ये ले, क्षेत्र किधर है, नीचे की ओर, मोमेंट किधर है, फोर्स बोल दो, अरे यार आदमी गति कहाँ करेगा, जिधर लात पड़ेगी उधर भागेगा ना, नीचे आएगा। तो ये दोस्तों आर से पी एक तरह से इंड्यूस्ड वोल्टेज हो गया। तो भाई मेरे ये एक तरह से बैटरी बन गई ऐसे, ये आर और ये पी, ये हाई वोल्टेज और ये लो वोल्टेज। कितनी बनी वो आप जानते ही हो, E equal to B V L, तो बी तो बी है, वी एल कितना है, टू are. तो दोस्तों E equal to two B V R, तो आंसर आपका हो गया फोर्थ। तो वैसे तो भाई लक इस क्वेश्चन में एक ऑब्जेक्ट था B V two R, direction जरूरत नहीं पड़ी, पर ठीक है यार हम आपको पढ़ा रहे हैं तो पूरी बात आपसे कर लेते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है भाई। टू एल लंबाई, लंबाई कितनी काम आई, टू are, क्योंकि ये ना टू are काम आ जाएगी आपके ना। ओके thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 232, मतलब ये बायोसावर्त का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा दिमाग की जरूरत पड़ेगी, थ्री डी आती है। देखो देखो डियर क्या कहता है ये, आप प्रश्न पढ़ लो पूरा। एक वायर है, उससे मैंने इस प्रकार का एक ये जाल सा बना लिया, ध्यान देना ये वाई है, ये जेड है और ये एक्स है इसके, बात सीधा रखना। अब ये वायर ऐसे खड़ा, देखो यहाँ पर देखो प्लीज, ये वायर ऐसे खड़ा है, फिर इस वायर को इसके मोड़ दिया और फिर वायर खड़ा हो गया, ऐसे ध्यान रखना चीज का। इसको अपन ए कह दें, इसको बी कह दें, इसको सी कह दें, इसको डी कह दें, इसको ई कह दें। तो ए बी वायर ऐसे खड़ा है। अब ए बी वायर के कारण, बी सी डी के कारण, डी ई के कारण इस पी पॉइंट पे आपको बी की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले मैं बता, देखो चाहे वायर दोस्तों ए बी हो, चाहे वायर आपका डी ई हो, ये पॉइंट इसके भी किनारे पे है, इसके भी, मैं बोलता हूँ मुंह के सामने। तो ऐसा जो कोई पॉइंट होता है ना, जो कोई करंट कैरिंग कंडक्टर होता है और इसके इस पॉइंट के सामने आपको कोई बी पूछे तो उस बी की वैल्यू दोस्तों होती है mu zero I upon four pi R. गांठ माने भाई, किसी भी इनफाइनाइट लेंथ का वायर है उसके यूं ये किनारे यहाँ एज यहाँ म्यू जीरो I, but अभी डेरिवेशन की बात नहीं करूंगा मैं, फोर पाई are. अब ध्यान दे, वायर ऐसे है, मेरे साथ बोले, वायर ऐसे है तो करंट अंगूठा किस बताएगा, करंट को, वायर को पकड़, करंट अंगूठे से पकड़ लिया, ये ले, तो ये करंट किधर जा रही है, इस तरफ है, तो इस बिंदु पर किधर हो गया, जेड माइनस की ओर, जेड ऊपर माइनस की ओर, तो माइनस की आएगा। अब इसकी बात मैं करूं, ये ऊपर की ओर है तो देख करंट किधर है, ऊपर की ओर है, किधर गया जेड माइनस की ओर। बस डियर इतना सा याद रखना है, ए बी के कारण बी, ए बी के कारण जो है वो है mu zero I four pi R minus Z, Z के होता है हमेशा के कैप। दूसरा बी डी ई के कारण भी म्यू जीरो आई बट्टे four pi R minus K cube. अब इस अर्धवृत्त के कारण आ, इस हेमी सर्कल के कारण आ, ए, मैं तो वही तरीका तार को हाथ से पकड़ता हूं मैं तो, और ये किधर गया, नीचे की ओर, नीचे की ओर। तो यहां दोस्तों नीचे कौन है, एक्स है, नीचे कौन है, एक्स, एक्स बाहर की ओर, एक्स नीचे की ओर। बस और आप जानते हो सर्किल जो होता है ये आपका बी, बी सी डी जो है, इसके कारण आप दोस्तों आप जानते हो ना अर्धवृत्त के कारण म्यू जीरो आई बटे फोर आर होता है, तो mu zero I four R ये क्या बनेगा, माइनस आई का। ये लो भाई, ये दोस्तों आपके तीन प्रकार की इस पे लगने वाला फील्ड हो गया। अब दोस्तों इनको जोड़ कर लो यार, जोड़ करोगे तो ये माइनस के माइनस के एक डायरेक्शन में है ना, तो ऐड कर लो तो ये एक बट्टा चार, एक बट्टा चार, एक बट्टा दो हो गया, तो म्यू जीरो आई बटे two pi R. Okay dear, और ये तेरा म्यू जीरो आई बटे फोर आर, ले पूरा कर दूं तेरे लिए भाई, कोई जल्दीबाजी नहीं करेंगे। इसका तेरी value mu zero I upon two pi R minus K cap, और इसके प्लस लगा ले म्यू जीरो आई बटे four R minus I cap, I cap, I cap कहेंगे इसको। ओके डियर, अब पहली बात तो ये माइनस ये माइनस माइनस बाहर आएगा, तो माइनस बाहर आएगा तो ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता, इन दो में से कोई एक आंसर होगा और उसके अंदर दोनों प्लस बनेंगे, तो दोस्तों ये भी नहीं हुआ, आंसर आपका फोर्थ हो गया। देखो ये minus mu zero I four pi R common निकालोगे, ठीक है डियर, तो पाई से पाई मल्टीप्लाई करोगे तो पाई के साथ तो आई आएगा और के के साथ टू आएगा, ये आपका आंसर आ गया। मेरे हिसाब से बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इसमें फिर सुन लो रे, इसको बोलता हूं दाईं हथेली का नियम। क्या बोलता हूं, राइट हैंड पाम रूल। तार को पकड़ लो, अंगूठा धारा की दिशा और उंगलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। This is direction of magnetic field और this direction of current. आप तो इससे पकड़ लो, सीधी सी बात है, ठीक है ना। हाथ ये तो पकड़ा, हाथ किससे पकड़ोगे, इससे पकड़ो। Okay thank you.
दोस्तों ये है रियल प्रॉब्लम, ये आती है एग्जाम में। अगला साफ कहता है an electron moving in a circular orbit is radius R makes an rotation per second, the magnetic field produced at the centre has magnitude. दोस्तों एक बात सुनो, ये कोई एक है, आप साफ कहते हो कि आर वर्ताकार पर गति एक इलेक्ट्रॉन है जो गति कर रहा है और एक सेकंड में एन चक्कर लगा रहा है, तो इसके उत्पन्न दोस्तों ये इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, आवेश गति कर रहा है, तो धारा बहेगी, ये एक तो धारावाही कुंडली हो गई, ये करंट कैरिंग कोइल हो गई। तो इसके केंद्र पे बी की वैल्यू क्या होती है, mu zero I upon two R. But I का नहीं दिया हुआ है, मैं जानता हूं आई क्या होता है भाई, D Q by D T. D Q कौन है यहाँ, ई बाई टी। अगर टी नहीं दिया तो मैं जानता हूं टी इक्वल टू क्या होता है, वन बाई एफ। अगर एफ दिया है, पर एफ भी क्या दिया है, एन दिया है, तो आई की वैल्यू क्या होगी रे, एन ई। बस इसकी वैल्यू पुट कर दो। तो दोस्तों बहुत प्यारा क्वेश्चन है, mu zero N E upon two R, mu zero N E upon two R. Okay thank you. हाँ तो डियर क्वेश्चन नंबर 234, देखो ये क्या कहता है, square loop A B C D carrying a current small I, ये करंट स्मॉल I है, is placed near and coplanar with a long straight conductor XY carrying current capital I. The net है ये, सॉरी ये, ये गलत है, net force on the loop will be. तो दोस्त साफ कहता है ये ए बी सी डी एक लूप है, जिस स्मॉल I धारा बह रही है, ये एक्स वाई एक चालक के पास है और इसके निकट रखा हुआ है, इस पास पे लगने वाला टोटल फोर्स क्या है। ठीक है, आप पेज खाली करें, मैं इसको डायग्राम मेरे साथ बनाता हूँ। देखो दोस्तों एक ऐसा प्रश्न है, देखो आप ये एक करंट, ये आई है, ये डिस्टेंस जो आपकी है ये एल बाई टू है और ये डिस्टेंस जो आपकी है ये एल है, बस ये जानते हो। ये आपके सामने करंट कैरिंग कंडक्टर है और इस करंट कैरिंग कंडक्टर के पास एक लूप रखा हुआ है। तो पहली बात तो सुनो, मैं थोड़ा सा आपके लिए एक चीज समझा दूं। ये मेरा कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसमें करंट I बह रही है, सुन रहे हेलो, दाईं हथेली का नियम, राइट हैंड पाम रूल, सुनिए सर आप भी समझो, अंगूठा किसको बता रहा है, करंट को। तो ये कौन हो गया, ये किस डायरेक्शन है, मैग्नेटिक फील्ड की, धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र, यानी यहां एक इस प्रकार का चुंबकीय क्षेत्र पैदा होगा बी, जिसकी दोस्तों इंटेंसिटी का फॉर्मूला होगा mu zero I upon two pi D. ये रहे, बोला है ना, मैं इसको दो टुकड़े कर दूं। ये करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसमें कैपिटल I current flow होती है, इस लूप को भूल जाओ। इस करंट कैरिंग, इस धारावाही चालक के कारण ये जो एरिया है, फिर देखें ये दाईं हथेली का नियम, राइट हैंड पाम रूल, इससे मैंने वायर को पकड़ा, करंट किधर है, इधर है, तो ये उंगली किसको बता रही है, मैग्नेटिक फील्ड को, force line of magnetic field. तो दोस्तों यहां एक बी इंटेंसिटी का मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो गया, जिसका फॉर्मूला मैं जानता हूं क्या होता है, mu zero I upon two pi D. अब मैंने इस फील्ड में ये कोइल रख दी, तो आप जानते हो इस पे कोई फोर्स नहीं लगेगा, इस पे कोई फोर्स नहीं लगेगा। क्यों? क्यों? F equal to I L B sine theta, F equal to I L B sine theta. तो दोस्तों फील्ड भी इधर, ये इधर, थीटा जीरो जीरो, ये क्या है? फील्ड इधर है और ये इसके परपेंडिकुलर है, ये 90। तो यहाँ फोर्स क्या होगा? I L B. यहाँ फोर्स क्या होगा? I L B. यहाँ कोई फोर्स नहीं, यहाँ कोई फोर्स नहीं। अब इस पे फोर्स कितना है और इस पे फोर्स कितना है, तो आप देखो फील्ड किधर है? उस तरफ, करंट है ऊपर, आजा भैया, फील्ड किधर है? उस तरफ, करंट ऊपर, इस पे फोर्स किधर है? नीचे की ओर, इस पे फोर्स किधर हो गया? ऊपर की ओर। बस सीधी सी बात है, यानी यहां फोर्स किधर है? नीचे की ओर, यहां फोर्स किधर है डियर? ऊपर की ओर। अब इस पे कितना फोर्स है, जिसको अपन ए बी सी डी कहें, तो दोस्तों ए बी पे कितना फोर्स है? फोर्स ए बी का क्या होता है दोस्तों? फोर्स का फॉर्मूला होता है I L B sine theta, theta 90 एक हो आई, ओ डियर I कितना बह रहा है इसमें? I L लंबाई क्या है? ये लंबाई भी अगला कहता है एल है, ये लंबाई आपकी एल। बी, ओ भाई बी किसके कारण? इसके कारण। तो यहां बी कितना है? Mu zero capital I upon two pi L by two, ये डिस्टेंस क्या है? L by two. F, इसको तू सी डी कह दे, तो एफ सी डी क्या होगा? आई तो आई है, एल तो एल है, ठीक है ना। और यहां दोस्तों I L B कितना है, तो वहां तेरे सामने बी क्या होगा? वही mu zero I upon distance two pi D क्या है? ये एल बाई टू, ये एल, वो दोस्तों होगी थ्री एल बाई टू। बस एक एफ ए बी है, एक एफ सी डी है, आप जानते हो एक ऊपर की ओर है, एक नीचे की ओर है। दोस्तों दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो आपका रिजल्टेंट फोर्स आ जाएगा। चल भैया तेरे लिए करता हूं, तो क्या हो रहा है? I capital L mu zero I L, sorry I L है, I L mu zero, ये capital I upon this is pi L. दूसरा क्या है? I L mu zero capital I, two से टू कैंसिल आउट कर दो, ये क्या हो गया? थ्री पाई एल, एल से एल कैंसिल आउट कर, इस एल से एल कैंसिल आउट कर। अब ये तेरा कोई एफ वन फोर्स है, ये तेरा एफ टू फोर्स है, एक नीचे की ओर एक ऊपर की ओर, डिफरेंस कर दे, बड़ा माइनस छोटा, तो बड़ा कौन है? तेरे सामने सामने है mu zero small I capital I upon pi minus mu zero small I capital I upon three pi. Okay dear, तो mu zero I L upon pi बाहर निकाल, mu zero I I upon pi बाहर निकाल, क्या बचा? One minus one by three, ये क्या बच गया? टू बाई थ्री, तो two by three mu zero I I upon pi. चलो क्वेश्चन फटाफट दोस्तों, ये इसको मैं मिटा दूं, वो आप देख लिया आपने, ये लो mu zero Two mu zero I I upon three pi. दोस्तों टू थर्टी फोर का आंसर हो गया फोर्थ। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टू थर्टी फाइव, चलो पढ़ाई कर लो एक बार इसकी पूरे की कर ली। देखो बताऊं क्या क्वेश्चन है। ये कहता है कि कोई एक एल लंबाई का करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसके कारण एक लूप का कोयल बनाया तो इसके सेंटर पे माना कि इंटेंसिटी बी है। अब वो कहता है कि इसी करंट कैरिंग कंडक्टर से मैं ऐसे एन लूप वाली कोयल बनाऊंगा तो दोस्तों यहां जो बी डैश है वो एन स्क्वायर गुणा बी हो जाता है। कहने का मतलब एक ही तार से यदि मैं एक लूप बनाऊंगा तो इंटेंसिटी बी होती है, उसी वायर से यदि मैं एन लूप बना लूंगा तो मेरी इंटेंसिटी एन स्क्वायर गुना बढ़ जाएगी। कारण दोस्तों बी इक्वल टू होता है mu zero N I by two R. आप सोचो वायर है, इससे मैं एक लूप बनाऊं तो लूप बड़ा बनेगा ना। अब इसके दो लूप बनाऊं तो देखो दोस्तों लूप दो हो गए और रेडियस छोटी हो गई, आर एन टाइम कम हो गई, ऊपर एक एन, एक एन ऊपर आ जाएगा तो क्या बन जाएगा एन स्क्वायर। फिर भी याद कर ले, एक ही तार से एन लूप बनाने पे इंटेंसिटी एन स्क्वायर गुना बढ़ जाती है। वही प्रश्न है, एक तार को खींच के एन गुना कर देते हैं तो उसका रेजिस्टेंस एन स्क्वायर गुना बढ़ जाता, बात वही है। ओके थैंक यू. हाँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर 236, इसकी थ्योरी आपको मैं अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा चुका हूं। ये वही प्रश्न है, वो कहता है electron is moving in a circular path. आ जाओ जी, सर्कुलर पाथ में वो घूम रहा है, मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी ये है, value of E M equal to दे रखा है, the frequency of the revolution of the electron. दोस्तों मैंने पढ़ा दिया आपको कि जब कोई कण किसी मैग्नेटिक फील्ड में सर्कुलर पाथ पे मूव करता है, भूल गए क्या रहा है, आर बराबर क्या था, M V by Q B, और मैंने तेरे को सब कुछ सोल्व करके बताया था, तो टी का मान आया था two pi M upon Q B. भूल गया? कैसे भूल गया, ऐसे कैसे भूलने दूंगा? तू जानता है टी इक्वल टू क्या होता है, two pi R by V. मैंने यहाँ वी की वैल्यू पुट की, तो वी की वैल्यू क्या पुट करेगा तू, खुद को देख ले, तेरे सामने है, तो T equal to two pi M by Q B. But मुझे इसकी क्या चाहिए रे, फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या होगी, क्यू बी बटे टू पाई एम। अब तू जानता क्यू कौन है, इलेक्ट्रॉन है, तो दोस्तों इसकी जगह क्या आ जाएगा, क्यू बाई एम की जगह क्या आ जाएगा, ई बाई एम। ये तेरा बी यहां ले ले, टू पाई यहां ले ले। ई बाई एम क्यों बोला मैंने, क्यों देख मेरे को ई बाई एम की वैल्यू दे रखी है, तो भाई ई बाई एम की वैल्यू पुट कर दे, बी की वैल्यू पुट कर दे, पाई की वैल्यू पुट कर दे। अब इतना गुणा भाग खुद कर ले, मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूंगा दोस्तों। इसका गुणा भाग करने से इसका आंसर आएगा फोर वन, ओके, इसका आंसर आएगा फोर्थ। Thank you. हाँ डियर, ये भी करंट कैरिंग कंडक्टर क्वेश्चन है दोस्तों। ये क्या कहता है सुनो, प्रश्न की भाषा छोड़ो आप। वो कहता है यहाँ एक करंट, एक वायर ऐसे है, एक वायर ऐसे है, एक वायर ए बी सी, तीन बिंदु पे ऐसे परपेंडिकुलर तीन वायर रखे हुए हैं, तीनों में सेम करंट है, डिस्टेंस सेम है। तो कहता है इस वायर पे लगने वाला रिजल्टेंट फोर्स क्या है? तो जितना फोर्स इसके कारण लगेगा उतना उसके कारण लगेगा। इसकी दिशा कोई इधर आएगी, इसकी इधर आएगी। ये दोस्तों क्या होगा एफ, ये क्या होगा एफ। तो आप जानते हो रिजल्टेंट तो क्या आएगा, रूट टू एफ आएगा। इन दोनों करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण जो फोर्स लगेगा वो रूट टू एफ आएगा। अब ये एफ क्या है ये आपको मैं निकाल के बताता हूं, आप अगला पेज खाली करके देख मेरे को भाई। देखो वो आपको मैं बता दूं पूरा। देखो दोस्तों, माना ये कोई करंट कैरिंग कंडक्टर जिसमें I one current flow हो रही है और इसके कारण इस दूसरे करंट कैरिंग कंडक्टर जिसमें आई टू करंट फ्लो हो रही है, जिसकी एल लेंथ पे आपको फोर्स निकालना है जो इससे डी डिस्टेंस पे है। एक के कारण दो पे लगने वाला फोर्स, एक के कारण दोस्तों यहां क्या पैदा होगा बी वन, वो बी वन क्या होगा mu zero I one upon two pi D. Okay, बस अब आपको एफ निकालना, एफ इस पे, एफ क्या होता है, एफ होता है I L B, but किस करंट किस में बह रही है टू में, तो कौन होगा आई टू, एल इसकी लेंथ, बी क्या है mu zero I one upon two pi D. ये कॉमन फॉर्मूला है। वो कहता है यूनिट लेंथ पे फोर्स चाहिए, यूनिट लेंथ पे फोर्स चाहिए तो मैं इस एफ अपॉन एल को इधर कर लूं, ये तेरा तो ये क्या बन जाएगा mu zero I one I two upon two pi D. किस पे फोर्स पूछ रहा है यूनिट लेंथ पे, तो mu zero I one I two two pi D. अगला कहता है करंट सेम है, तो दोस्तों ये मेरा जो एफ बना वो क्या बना mu zero I square upon two pi D. बस ये एफ वन है, ये एफ टू है। अभी तब सीधा कर ले यार, F one F F two F दोनों परपेंडिकुलर हैं, रूट टू एफ। अब सीधा करूंगा भाई इतना तो अब सीधा करूंगा root two F root two F, तो root two F mu zero I square upon two pi D. दोस्तों ये तेरे सामने आ गया mu zero I square root two pi D. भाई जरा निकालना, और डी उसने एल लिया होगा तो एल डी लिया कोई, mu zero I square upon root two pi D, mu zero I square root two pi D. दोस्तों ये आपके सामने आंसर नंबर थ्री आ गया, mu zero I square root two pi D, ये आंसर थर्ड सही हो गया इसका। ओके थैंक you. हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर 238, यहाँ कंपोनेंट का खेल है सारा, कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है ये। तो क्या कहता है, a metallic rod of mass per unit length 0.5 kg per meter is lying horizontal on a smooth inclined plane which makes angle 30 degree with the horizontal. The rod is not equation. आप पूरा पढ़ लो भाई, पढ़ लिया ना, आप खाली करें इसको। दोस्तों ये एक ऐसा प्रश्न है, ये एक इंक्लाइंड प्लेन है, ये एंगल आपका 30 डिग्री है, यहाँ कोई वायर रखा हुआ है जिसपे ये फील्ड आपका डायरेक्शन दिखा दी। तो दोस्तों इस पे ये स्टेशनरी है, तो एक फोर्स तो इधर काम करेगा, अपन जानते हैं थीटा 30, तो आप जानते हो कि वो एम जी ओके, तो ये तो क्या बन जाता है एम जी साइन 30 डिग्री। अब यहां पर एक फोर्स क्या लगेगा, आई एल बी, ये एंगल 30, तो ये एंगल भी क्या होता है 30, तो दोस्तों इधर एक फोर्स क्या लगेगा इस पे, I L B cos 30। ध्यान दे क्लास, ये I L B cos 30, ये एम जी आप जानते हो नीचे की ओर है, एम जी कंपोनेंट चेंज करें तो एम जी साइन थीटा। अब अगला स्टेशनरी है, एक ऊपर की ओर एक नीचे की ओर, दोनों को इक्वल करके बराबर कर दो, इसका मतलब क्या हो गया, फोर्स जीरो हो गया बस। तो M G sine 30 equal to I L B cos 30, हमें आई चाहिए ना, तो आई इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, आई उधर ले लो, तो आई इधर ले लो तो क्या आएगा, M G upon L B tan theta. क्यों भाई, आई उधर है ना, तो एल नीचे आ गया, बी दोस्तों एम अपॉन एल दिया क्वेश्चन में जाके देखो, याद है मेरे को, पॉइंट नहीं आपसे उठाए पॉइंट पांच, जी का मान क्या है 10, बी का मान क्या है पॉइंट टू फाइव, इसका मान है टेन थर्टी। दोस्तों अभी मैंने पूरा सोल्व किया है, इसकी एग्जैक्ट वैल्यू जो है आपके गुणा भाग करके देख लो, आपके क्वेश्चन में आए सेकंड ऑब्जेक्ट में जो वैल्यू है वो आपकी वैल्यू आ जाती है। ओके डियर, तो इसका आंसर सेकंड ऑब्जेक्ट होगा। अच्छा क्वेश्चन है, कंपोनेंट तोड़ने आते हैं कोई दिक्कत होती नहीं इसमें। ओके थैंक यू। हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर 239, देखो दोस्तों क्वेश्चन पढ़ो पूरा अपना, पढ़ लिया, अब मैं देखो पढ़ूं आपके लिए। ये कहता है किसी विद्युत चुंबक के ध्रुव के बीच प्रति चुंबकीय पदार्थ की पतली छड़ रखी हुई है। जब विद्युत चुंबक में धारा प्रवाहित की जाती है तो छड़ क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र से बाहर ऊपर की ओर धकेल जाती है। इस प्रकार ये छड़ गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा प्राप्त करती है। ऐसा करने के लिए आवश्यक कार्य करता है। तो साफ कहता है thin diamagnetic rod is placed vertically between the poles of electromagnetic when the current in the electromagnetic is switched on, then the diamagnetic rod is pushed upward of the out of the horizontal magnetic field, hence the rod gains gravitational potential energy, the work required to the. साफ कहता भाई इस प्रकार ये छड़ गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा प्राप्त करती है। ये दोस्तों निश्चित रूप से सारा खेल कहां से आएगा, चुंबकीय क्षेत्र से। तो ये प्रकार की जो आवश्यक है वो छड़ के पदार्थ की जालक संरचना ना ना चुंबकीय क्षेत्र, ये सारा खेल कौन डेवलप करेगा आपका मैग्नेटिक फील्ड थ्योरी का। बहुत अच्छा क्वेश्चन, ओके थैंक यू। देखो डियर, ये एक डेरिवेशन करवाते हैं जब टीचर पढ़ाते हैं क्लास में निश्चित रूप से, बट एग्जाम वही बात है कि आप इसका ना डेरिवेशन कर सकते हैं, केवल दो फॉर्मूले याद रखने हैं और उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन बनता है। तो साफ कहता है एक cylindrical conductor of radius R is carrying a constant current, the plot of the magnitude of magnetic field B with the distance d from the center of the conductor is correctly represented by the figure. दोस्तों साफ कहता है कि आपका कोई एक सिलेंडर है ऐसा, ठीक है डियर, इसमें कोई करंट फ्लो हो रहा है, इसकी रेडियस दोस्तों आर है, तो ये कहता अंदर इंटेंसिटी क्या होगी और बाहर इंटेंसिटी क्या होगी। तो बाहर की जब भी बात करता हम स्मॉल are की बात करते हैं ना, डिस्टेंस हमेशा कहाँ से होती है मेजर, सेंटर से। तो बाहर तो जब भी दोस्तों बी की बात करते हैं तो आपको पढ़ा रहा हूं मैं कई आप दो तीन क्वेश्चन से, mu zero I upon two pi small R. लेकिन यदि R is less than R हो दोस्तों तो इसका फॉर्मूला बन जाता है mu zero two pi I R upon R square. अब ये कैसे आया, ये डेरिवेशन बहुत लंबा चौड़ा होता है। ये दोस्तों आपका तब है जब आर ग्रेटर देन आर है, ये तब है जब आपका आर लेस देन आर है। यदि आर आर के इक्वल हो जाए तो आप देखो वापस mu zero upon two pi R बन जाता है। तो आप देख रहे हैं अंदर जो बी है वो आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बाहर दोस्तों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो ऐसा इसमें एक ही ग्राफ है फर्स्ट, ये मेरे हिसाब से एक Best प्रॉब्लम है। इसको बोलते हैं एक धारावाही चालक के अंदर की तीव्रता और बाहर की अंदर की तीव्रता और बाहर की तीव्रता, अंदर की इंटेंसिटी और बाहर की, याद कर लो mu zero I upon two pi आपको मेरा पढ़ाया हुआ है। और दोस्तों अंदर mu zero two pi I small R, देखो ये सब कांस्टेंट हो गया ना, तो केवल आर चेंज हो, तो आपका फर्स्ट आंसर हो गया। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओके थैंक यू डियर. आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन है और मेरा बहुत प्रिय क्वेश्चन है। अगला साहब कहता है आयनाइज्ड हाइड्रोजन और अल्फा पार्टिकल है, सेम मोमेंट से इंटर कर रहे हैं परपेंडिकुलर किसी मैग्नेटिक फील्ड में। याद करो पढ़ाया थोड़ी आज मैं क्लासरूम में, जब भी कोई चार्ज पार्टिकल किसी मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलर मूव कर, इंटर करता है तो वो सर्कुलर पाथ जाता है, तो आर इक्वल टू होगा M E by Q B. लेकिन यहाँ मोमेंटम कंजर्वेट किया है, मतलब उसको कांस्टेंट रखा, कंजर्वेट कांस्टेंट रखा है। दोस्तों आर इक्वल टू क्या हो गया, पी अपॉन क्यू बी, ये लो फॉर्मूला बन गया। अब अपना सीधा तरीका है, जो बदलता है जो वेरी करता है उसके पीछे वन टू लगाओ और एक में दो का भाग टिकाओ, भाग लगाओ, डिवाइड करो। ओके आर वन, पी के पीछे कुछ नहीं आएगा, क्यू के पीछे वन आएगा, बी के पीछे कुछ नहीं आएगा। Are to, P के साथ कुछ नहीं, क्यू के साथ टू और बी के साथ कुछ नहीं। कारण क्योंकि फील्ड तो वही है। अब एक एच है और एक अल्फा है, तो A L R H upon R alpha. देख एक से दो डिवाइड करेगा ना तो तेरा क्यू ऊपर चला जाएगा, तो Q alpha upon Q H, alpha का क्यू दो होता है, एच का क्यू एक होता है, दो अनुपात एक। अब इसका देख एक आंसर वन बाई टू भी है, ध्यान रखना चीज कहीं गड़बड़ मत करना, कहीं जल्दीबाजी नहीं, two by one. Thank you. हाँ तो डियर आज सत्रह अप्रैल को ये हमारी क्लास शूट हुई, यानी Magnetic Effect Of Current का टॉपिक हमने पूरा कर दिया। दो हज़ार तेरह से दो हज़ार उन्नीस तक की सारी प्रॉब्लम्स आपके साथ डिस्कस हो गई। ओके डियर, और ये आपके पास सत्रह की देर रात तक या अठारह को मॉर्निंग में आपके पास आ जाएगा। अब बिल्कुल अगली चार और क्लासेस शूट करके दो हज़ार तेरह से दो हज़ार उन्नीस तक के NEET के फिजिक्स के प्रीवियस पेपर का सॉल्यूशन आपको कंप्लीट दे दिया जाएगा। ओके डियर, आप सब जानते हैं कि आपने CLC ने कल 16 अप्रैल 2020 से इलेवन ट्वेल्थ फाउंडेशन और टारगेट वो IT हो चाहे मेडिकल हो, online classes, video classes start कर दी हैं। आप किसी को भी इसको ज्वाइन करना हो तो C L C live dot in पे जाएं, आप उसको ज्वाइन करें और दोस्तों इस छुट्टियों का फ़ायदा उठाएं, इस लॉकडाउन का फ़ायदा उठाएं। और जब भी लॉकडाउन खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा, फिर जब भी आप इंस्टीट्यूट आएंगे आपकी क्लास रेगुलर हो जाएंगी। अभी आपसे टेन थाउजेंड फीस के रूप में हम ले रहे हैं, जब आप साल भर पढ़ेंगे, ऑफलाइन क्लास पढ़ेंगे, तो ये पूरा का पूरा दस हज़ार रुपया आपके फीस में से कम हो जाएगा। ओके दोस्तों, thank you, bye.